साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग सिल्वर लाइन पब्लिकेशन के द्वारा एनसीईआरटी आधारित जीव विज्ञान प्रश्न कोश प्रकाशित किया गया है, तो इसको हम लोग कवर कर रहे हैं और आज की वीडियो में हम लोग इसमें दिए गए 50 प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। इसमें पहला प्रश्न है कि अमीबा के शरीर से बाहर की ओर परिवर्ती लंबाई के प्रवर्ध उभरते हुए दिखाई देते हैं, मतलब इस तरह की संरचनाएं दिखाई पड़ती हैं, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें पादाब कहते हैं या सूडोपोडिया कहते हैं। अमीबा जो है एक प्रोटोजोआ है जिसमें एक एकल कोशिका होती है। अमीबा की बदलती हुई आकृति किसके कारण, किसके बनने के कारण होती है? तो ये पादाब, जिसे इंग्लिश में सूडोपोडिया कहते हैं, इसकी वजह से होती है। अगला है, निम्न में से कौन एक कोश की संरचना का उदाहरण है? एक कोश की संरचना का, तो जो श्वेत रक्त कणिका है, व्हाइट ब्लड सेल, ये एक कोश की संरचना का उदाहरण है। देखिए, जो रेड ब्लड सेल होता है इसमें केंद्रक नहीं होता, जबकि व्हाइट ब्लड सेल में केंद्रक होता है। और इसका जो व्हाइट ब्लड सेल है इसका आकार एवं रचना जो होती है वो अमीबा की तरह होती है। कोशिकाओं को आकार एवं दृढ़ता कौन प्रदान करता है? तो इसे कोशिका जो भित्ति होती है, इसे इंग्लिश में सेल वॉल कहते हैं, इसकी वजह से होती है। और ये सेलुलोज की बनी होती है और ये केवल पादप कोशिकाओं में मिलती है। आगे बात करते हैं, सबसे बड़ी कोशिका का उदाहरण कौन सा है? तो शुतुरमुर्ग का जो अंडा होता है ये सबसे बड़ी कोशिका का उदाहरण है। और सबसे लंबी जो होती है वो तंत्रिका तंत्र की कोशिका होती है, जबकि सबसे छोटी जो होती है वो एक बैक्टीरिया होता है जिसका नाम है माइकोप्लाज्मा गैलीसेप्टिका सेप्टिकमा, माइकोप्लाज्म गैलीसेप्टिकमा, इस जो जीवाणु होता है इसकी कोशिका सबसे छोटी होती है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दो सौ छह देखते हैं। मुर्गी के अंडे के केंद्र के पीले भाग को जो है एक सफेद पदार्थ घेरे रहता है, उसे क्या कहते हैं? उसे जो है एल्ब्यूमिन कहते हैं, एल्ब्यूमिन कहते हैं। जबकि मुर्गी के अंडे के पीले भाग को क्या कहते हैं? इसे योक कहते हैं। पौधों में भोजन के संश्लेषण का कार्य कौन करता है? तो पत्तियां करती हैं। कौन करता है? पत्तियां करती हैं क्लोरोफिल की मदद से। प्रत्येक अंग छोटे-छोटे भागों से बना होता है, उसे क्या कहते हैं? उसे जो है उत्तक या टिश्यू कहते हैं। टिश्यू जो है सेल से बने होते हैं। उत्तक बने होते हैं किसके? उत्तक जो होते हैं ये कोशिकाओं के बने होते हैं, सेल से बने होते हैं। सजीव की संरचनात्मक इकाई कौन सी है? सजीव की सबसे छोटी संरचनात्मक इकाई कौन सी है? तो ये आपका कोशिका होती है, अर्थात सेल। कोशिका के मूल घटक कौन से हैं? कोशिका झिल्ली, कोशिका द्रव्य, केंद्रक, ये सभी के सभी इसके मूल घटक हैं। एक कोशिका को दूसरी कोशिका से कौन अलग करता है? तो जो कोशिका झिल्ली होती है, जिसको, जिसको सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। क्या कहते हैं? सेल मेम्ब्रेन, इसकी वजह से अलग होती हैं। ये अर्धपारगम्य झिल्ली होती है। कोशिका के केंद्र में घनी एवं गोलाकार संरचना होती है, उसे क्या कहते हैं? उसे केंद्रक या न्यूक्लियस कहते हैं। इनमें से कौन सा जंतु स्तनी नहीं है, स्तनपायी नहीं है? तो देखिए, एक्डिना, डॉल्फिन, कांटेदार कीट बच्ची, ये जो है ये स्तनपायी, जबकि शुतुरमुर्ग जो है ये अंडे देती है, तो ये स्तनपायी नहीं है। अप्सरा या प्लेसेंटा किससे, किसमें बनता है? तो ये जो होता है कहाँ बनता है?
यूथीरिया में, यूथीरियम बनता है। निम्न में से किसको उड़न लोमड़ी कहा जाता है? किसको उड़न लोमड़ी कहते हैं? तो चमगादड़ को जो है उड़न लोमड़ी कहा जाता है। पक्षियों में जनन एवं पोषण के लिए विभिन्न भू भूभागों के बीच देशांतर से क्या सिद्ध होता है? क्योंकि जो पक्षियां होती हैं आप देखे होंगे वो एक महाद्वीप से होकर दूसरे महाद्वीप में अपने प्रजनन के लिए जाती हैं, तो ये एक प्राकृतिक प्रवृत्ति है। चौवेशमी हृदय, जिसमें चार कक्ष वाला हृदय होता है, किसमें होता है? तो जो स्तनपायी होते हैं, जो स्तनीय होते हैं, उनमें ऐसा होता है, जैसे कि मनुष्य। चार जोड़ी पैर किस वर्ग के जंतु में हो, में होता है? ट्रिपेगेसोमा में, ट्रिपेगोसोमा में ये मिलते हैं। आगे देखते हैं, जल सतह पर निश्चल उतराने वाले जंतु क्या, क्या कहलाते हैं? या ऐसे कह सकते हैं, सतह पर, जल की सतह पर निष्क्रिय रूप से तैरने वाले जंतु क्या कहलाते हैं? प्लैंकटोनिक कहते हैं। प्लैंकटोनिक, जो प्लैंकटन का नाम सुने होंगे वही है ये। निम्न में से कौन सा जीव अंडाजू होता है, मतलब अंडे देता है? तो आपका अमीबा ये होता है, जबकि व्हेल, चमगादड़, डॉल्फिन ये स्तनपायी हैं। इनमें से किस जंतु में बाह्य एवं अंतःकंकाल होता है? तो सर्प में। कौन से प्राणी अपने आंत में जल का संग्रह कर लेते हैं? ऊंट कर लेता है। पक्षियों के वायुकोश, वायुकोश किसमें सहायक होते हैं? पक्षियों, पक्षियों के जो वायुकोश होते हैं ये शरीर के भार को कम करने में सहायक होते हैं। सील किस जात की होती है? तो सील जो है ये एक स्तनपायी जाति है। पेंगुइन पक्षी पाया जाता है ये अंटार्कटिका में, अंटार्कटिका में जो है पेंगुइन पाया जाता है, मतलब साउथ पोल की साइड में, जबकि पोलर बियर, बियर जो है वो अंटार्कटिक में पाए जाते हैं, आर्कटिक में पाए जाते हैं, नॉर्थ पोल में। पाद, पादविहीन उभयचर है, पादविहीन उभयचर कौन सा है? तो इग्वियोफिस, इग्वियोफिस, इग्वियोफिस जो है ये पादविहीन उभयचर है, इसमें इनके पैर नहीं होते हैं। आगे बढ़ते हैं, इनमें से किसमें लार्वा और प्यूपा परवस्थाएं नहीं होती हैं? तो जो लाख का कीट होता है इसमें नहीं होती। इनमें से कौन सी एक कीट के शरीर का स्राव है? तो लाख जो होता है ये कीट के शरीर का ही एक स्राव होता है। मनुष्य की उपयोगी वस्तु को नष्ट करने में सबसे अग्रणी कौन है? दीमक। जंतु कोशिका में निम्न में से क्या अनुपस्थित होता है? तो जंतु कोशिका में आप देखेंगे कोशिका भित्ति नहीं होती है, कोशिका भित्ति नहीं होती, सेल वॉल नहीं होती है, ये पादप कोशिका में होती है। सजीव कोशिका के समग्र संगठक को क्या कहा जाता है? तो इसे जो है जीव द्रव्य या प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। ऐसी कोशिकाएं जिनमें केंद्रक पदार्थ झिल्ली के बिना होता है उसे प्रोकैरियोटिक कोशिका कहते हैं। इसमें प्रोकैरियोटिक कोशिका में केंद्रक नहीं होता है, ठीक है। देखिए कोशिकाएं दो प्रकार की होती हैं, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक में जो होती हैं पदार्थ झिल्लियां नहीं, केंद्रक पदार्थ झिल्लियां नहीं होती हैं। क्यों? क्योंकि इसमें हिस्टोन जो प्रोकैरियोटिक कोशिका होती है इसमें हिस्टोन प्रोटीन का अभाव होता है, जिसकी वजह से क्रोमेटिन नहीं बन पाता, जबकि जो यूकैरियोटिक कोशिका होती है उसमें हिस्टोन प्रोटीन होता है। केंद्रक में धागे के समान संरचनाएं भी होती हैं, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें क्रोमोसोम या गुणसूत्र कहते हैं। जैसे मनुष्य में तेईस जोड़ा, तेईस पेयर में गुणसूत्र होते हैं या तेईस जोड़ा होता है, चिंपांजी में चौबीस होते हैं, बंदर में इक्कीस होते हैं जोड़े में, पेयर के रूप में।
अगला है, जिन कोशिकाओं में झिल्ली युक्त सुसंगठित केंद्रक पाया जाता है उसे क्या कहते हैं? यूकैरियोटिक कोशिका कहते हैं। कोशिका द्रव्य के बीच खाली दिखने वाली संरचनाओं को क्या कहते हैं? इसे इसे रिक्तिका कहते हैं। क्या कहते हैं? रिक्तिका। पत्तियों में जो रंगीन संरचनाएं होती हैं उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें प्लेस्टिड कहते हैं, प्लेस्टिड कहते हैं। पत्तियों में हरा रंग प्राप्त होता है किसकी वजह से? क्लोरोफिल की वजह से। पुष्पों का अध्ययन क्या कहलाता है? एंथ्रोलॉजी, एंथोलॉजी। एंथोलॉजी जो होता है पुष्पों का अध्ययन होता है। वह पौधा जो नए संसार से पुराने संसार में लाया गया, ये है आलू। ये आलू है। आगे बात करते हैं उन पौधों को क्या कहते हैं जिसमें कभी पुष्प या बीज नहीं बनते हैं, इसे क्रिप्टोगेम्स, क्रिप्टोगेम्स कहते हैं। आगे बात करते हैं दो सौ तिरालीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट स्थित है कहाँ पर? तो ये आपका लखनऊ में स्थित है। वनस्पति शास्त्रियों के अनुसार स्थल पर सर्वप्रथम अपने आने वाले पौधे समान थे, किसके समान थे? तो ये जो है मांस तथा उसके संबंधी पौधों से के समान थे। केंद्रीय राष्ट्रीय वनस्पति संग्रहालय कहाँ पर है? तो ये कोलकाता के शिवपुरी में है। प्रसिद्ध वैज्ञानिक हरगोविंद खुराना प्रसिद्ध प्रसिद्ध हुए हैं किसकी वजह से? तो ये प्रसिद्ध हुए हैं प्रयोगशाला में जीव संश्लेषण के स्रोत के लिए। भोजन का ऊर्जा में परिवर्तन कोशिका के किस भाग में होता है? तो ये जो है आपका माइटोकॉन्ड्रिया माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, जिसे कोशिका का शक्ति केंद्र या पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं। पाश्चरीकरण में क्या होता है? इसमें बासठ सिक्सटी टू डिग्री सेंटीग्रेड में काफ़ी तेजी के साथ जो है इसको तीस मिनट तक गर्म करते हो, फिर जल्दी से इसे क्या करते हैं, ठंडा करते हैं। तो पाश्चरीकरण में क्या होता है, जो खाद्य पदार्थ या पेय पदार्थ उनको सुरक्षित, उनके सुरक्षित रखने के लिए जिससे कि कीटाणु या बैक्टीरिया से खराब ना हो, तो ये एक प्रक्रिया है जिसमें बहुत तेजी के साथ उसको पहले गर्म करते हैं एक, एक सर्टेन टेम्परेचर तक, और फिर बहुत तेजी से उसको ठंडा करते हैं। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन जो है स्लाइडेन और श्वान ने किया था। हरगोविंद खुराना को किस खोज के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो इन्हें जो है जीन संश्लेषण के लिए मिला था। देखिए उन्नीस सौ उन्नीस सौ अड़सठ में, नाइनटीन सिक्सटी एट में जो है मेडिसिन के क्षेत्र में जेनेटिक कोड की व्याख्या एवं प्रोटीन संश्लेषण में इसके कार्य के लिए तीन वैज्ञानिकों को, एक थे आपके हरगोविंद खुराना, दूसरे रॉबर्ट डब्ल्यू होली और तीसरे थे मार्सन डब्ल्यू निरेनबर्ग, इनको जो है मेडिसिन क्षेत्र में नोबेल प्राइज दिया गया था। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।